तो दोस्तों एक बार फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pm kisan के बारे में। दोस्तों अगर आप भी pm kisan के लाभार्थी हैं तो आपके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट में एक लिंक ऐड किया गया है जिसका नाम है यहाँ पर refund online. दोस्तों refund online क्या है इसकी सारी जानकारी यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ। और दोस्तों जैसा कि आप लोग थंबनेल में भी देख ही लिए हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर आप pm kisan के लाभार्थी हैं और अगर आपको पैसे मिल रहे हैं pm kisan के थ्रू से, तो जितने भी आपको पैसे मिले हैं वो आपको सारे पैसे आपको सरकार को देना पड़ सकता है और साथ ही साथ में आप जेल भी जा सकते हैं।
तो जितने भी
आपको pm kisan के तरफ से जो भी किस्त मिले हैं, जो भी लाभ मिले हैं, तो किन किसान भाइयों को यहाँ पर सरकार को पैसे लौटाना है यानी वापस देना है, तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में अंत तक बने रहना है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट में जो refund online लिंक ऐड किया गया है तो इसका मतलब क्या है? दोस्तों इसका मतलब यही है कि अगर आप pm kisan के लाभार्थी हैं लेकिन आप pm kisan के लाभार्थी लेने के योग्य नहीं है, यानी इसके एलिजिबिलिटी के अंदर नहीं आते हैं, यानी कि आप गलत तरीके से यहाँ पर pm kisan के लाभ उठा रहे हैं, पैसे ले रहे हैं, तो इसमें सरकार refund online लिंक ऐड किया है। अगर आप गलत तरीके से यानी pm kisan के लाभ लेने के लायक अगर आप नहीं हैं और अगर आप गलत तरीके से यहाँ पर आप लाभ ले रहे हैं, किस्त पैसे ले रहे हैं, तो इसको आप ऑनलाइन रिफंड कर सकते हैं, सरकार को दे सकते हैं। अगर आप पकड़े जाते हैं, अगर आप वापस नहीं करते हैं तो आपके ऊपर एफआईआर भी हो सकता है। तो दोस्तों आप इसके ज़रिए से आप refund online कर सकते हैं कि अगर आप गलती से या फिर आप गलत तरीके से यहाँ पर आप लाभ ले रहे हैं, उठा रहे हैं, तो जितने भी आपको किस्त मिले हैं वो सारे पैसे आपको सरकार को देना पड़ेगा। तो अगर आप इस तरीके से गलत तरीके से पैसे ले रहे हैं तो आप तो आप refund online के थ्रू से आप सरकार को पैसे दे सकते हैं। फिर आप अपने ब्लॉक में जाकर आपको सारे पैसे वापस करना पड़ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम बात करते हैं कि refund online जो लिंक ऐड किया गया है इसमें आप कैसे ऑनलाइन रिफंड कर सकते हैं, इसमें किन किसान भाइयों को यहाँ पर refund online करना है, यानी जितने भी आपको पैसे मिले हैं वो सारे पैसे किन किन किसान भाइयों को सरकार को देना पड़ सकता है, इसके बारे में हम बताते हैं। उसके बाद हम आगे बताएंगे कि refund online में आप कैसे पैसे ऑनलाइन सरकार को दे सकते हैं और किन किन किसान भाइयों को देना है और किन किसान भाइयों को नहीं देना है। तो दोस्तों इस वीडियो में अंत तक बने रहना है, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि यहाँ पर कि किन किन किसान भाइयों को यहाँ पर refund online करना है, यानी जितने भी आपको pm kisan के थ्रू से जो भी किस्त मिले वो किन किन किसान भाइयों को यहाँ पर वापस करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ रेडी किया हुआ है लिखकर, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है संस्थागत भूमि धारक योग्य नहीं है, यानी कि दोस्तों आप जिस ज़मीन पर अपना फसल उगा रहे हैं अगर वो ज़मीन सरकारी ज़मीन है तो इसमें आप pm kisan के लाभार्थी नहीं बन सकते हैं। किसान परिवार जहां एक भी सदस्य नीचे दी गई श्रेणियों में से किसी एक में है, जो लोग संवैधानिक पदों पर आसीन हैं या नहीं है, जो लोग मंत्री, राज्य मंत्री, लोक राज्यसभा के सदस्य, राज्य विधानसभा परिषद, नगर निगमों के महापौर या जिला पंचायतों के अध्यक्ष हैं, तो दोस्तों ये श्रेणी में अगर आप आते हैं तो इसमें भी आप pm kisan के लाभार्थी नहीं बन सकते हैं। वे लोग जो रिटायर हो चुके हैं या जिन्होंने किसी सुपरनेशन स्कीम में निवेश नहीं किया है, जो दस हज़ार रुपये या अधिक की मासिक पेंशन प्रदान करता है। मल्टीटास्किंग स्टाफ चौथी श्रेणी ग्रुप डी कर्मचारियों को छोड़कर पिछले मूल्यांकन वर्ष में टैक्स का भुगतान करने वाले लोग, जो लोग पेशेवर निकायों के साथ रजिस्टर हैं और डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, चार्टर्ड अकाउंटेंट या आर्किटेक्ट होने के साथ ये काम करते भी हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सारी चीज़ें आपको मालूम हो गया। यहाँ पर यही चीज़ बताया गया है कि जो लोग यहाँ पर दस हज़ार से ज़्यादा का मासिक वेतन कमाते हैं या फिर पेंशनधारी हैं या फिर ग्रुप डी कर्मचारी छोड़कर पिछले मूल्यांकन वर्ष के टैक्स का भुगतान करते हैं, कि आप इनकम टैक्स पे करते हैं या फिर आप एक डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, वकील हैं, तो, तो अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो आप pm kisan के लाभार्थी नहीं बन सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इन श्रेणियों में अगर आप आते हैं तो अगर आप pm kisan के लाभार्थी हैं और अगर आप इसका लाभ अभी भी ले रहे हैं तो दोस्तों जितने भी आपको यहाँ पर किस्तें मिले हैं वो सारे पैसा आपको सरकार को देना पड़ेगा। अगर आप नहीं देते हैं तो आपके ऊपर एफआईआर और पेनल्टी भी लग सकता है। दोस्तों जो किसान भाई इस कैटेगरी के अंदर नहीं आते हैं तो आपको कोई भी पैसे आपको सरकार को रिफंड करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप ये सारे श्रेणियों में आते हैं तो आपको सरकार को पैसे रिफंड करना होगा, यानी जितने भी पैसे मिले वो सारे पैसे आपको सरकार को देना पड़ेगा। तो कैसे यहाँ पर आप सरकार को ऑनलाइन पैसे दे सकते हैं, तो दोस्तों उसी के लिए यहाँ पर एक refund online यहाँ पर लिंक ऐड किया गया है pm kisan में। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों अगर आप ये सारे श्रेणियों के अंदर आते हैं तो आपको यहाँ पर सरकार को सारे पैसे यहाँ पर वापस देना होगा। तो कैसे आप दे सकते हैं, तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पर आप देख पाएंगे यहाँ पर हमने pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट में आ चुके हैं। तो जैसे आप यहाँ पर आएंगे तो नीचे आप जैसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक नया लिंक मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहीं पर यहाँ पर लिखा हुआ है refund online, यानी कि अगर आप गलत तरीके से यहाँ पर pm kisan के लाभार्थी हैं और इसका लाभ ले रहे हैं तो जितने भी सारे पैसे वो आपको सरकार को पैसे वापस देना है। तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पर एक लिंक प्रोवाइड किया है कि आपको कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑनलाइन भी हमें पैसे वापस कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, तो वहाँ से भी आप डायरेक्ट विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर refund online करने के लिए आपको सिंपली सी refund online पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देता है। तो दोस्तों यहाँ पर पहला ऑप्शन में ये लिखा हुआ है कि अगर आप पैसे रिफंड कर चुके हैं अपने ब्लॉक के माध्यम से या डिस्ट्रिक्ट या स्टेट, यानी ऑफलाइन तरीके से अगर आप अपना जितना भी सारे पैसे आपको pm kisan के थ्रू से मिले थे और अगर आप pm kisan के लाभार्थी नहीं थे, अगर आप सारे पैसे वापस सरकार को दे दिए हैं तो आप फर्स्ट वाले ऑप्शन में सेलेक्ट करेंगे, यानी आप अपना ब्लॉक या डिस्ट्रिक्ट या फिर अपना स्टेट के माध्यम से अगर आप पैसे रिफंड कर चुके हैं तो आप फर्स्ट वाले ऑप्शन में सेलेक्ट करके यहाँ से आप अपना चेक भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दूसरा जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको मिल जाता है कि अगर आपने अभी तक पैसे रिफंड नहीं किए, अगर आप चाहते हैं कि हम ऑनलाइन कैसे रिफंड कर सकते हैं तो उसके लिए यहाँ पर आपको सेकंड वाले आपको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन में यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देते हैं।
दोस्तों जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर यही लिखा हुआ है कि फिल रिफंड डिटेल्स। तो यहाँ पर आप फिल रिफंड जो भी आपने किया है ऑफलाइन तरीके से वो सारे यहाँ पर डाटा को आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पर आपको अपना कोई भी चीज़ आप सेलेक्ट करेंगे, आधार नंबर, अकाउंट नंबर या फिर मोबाइल नंबर। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपने अनुसार से सेलेक्ट करेंगे, जो भी यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे उसका यहाँ पर नंबर इंटर करना है। जैसे कि यहाँ पर हमने आधार नंबर सेलेक्ट किया तो यहाँ पर अपना आधार नंबर फिल करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी आपको कैप्चा कोड मिलता है उसको आप फिल करेंगे और उसके बाद गेट डाटा पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर हमने गेट डाटा पर क्लिक किया तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ये वेबसाइट अभी अच्छे तरीके से वर्क नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर आप इस तरीके से अपना डाटा को चेक कर सकते हैं कि आपने जो भी ऑफलाइन पैसे यहाँ पर आप रिफंड किए हैं, सरकार को दिए हैं, तो आपका रिफंड हुआ या नहीं हुआ, तो यहाँ पर आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आप दोस्तों यहाँ पर दूसरा ऑप्शन यहाँ पर हम चेक करते हैं कि अगर आप ऑनलाइन पेमेंट किए हैं या फिर आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो इस वाले में ऑप्शन में आपको सेलेक्ट करना है सेकंड में और उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर हम सबमिट कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर हमारा कोई भी अभी वर्क नहीं कर रहा है, यानी ये वेबसाइट अभी अच्छे तरीके से वर्क नहीं कर रहा है मोबाइल पर। हो सकता है कि अगर आप अपना लैपटॉप या कंप्यूटर में इस्तेमाल करते हैं तो इसमें आपका हो सकता है कि वर्क कर सकता है, लेकिन यहाँ पर अभी मोबाइल पर कोई भी यहाँ पर ऑप्शन नहीं खुल रहा है। यानी आप देख सकते हैं कि सामने यहाँ पर मैं इस तरीके से क्लिक कर रहा हूँ लेकिन यहाँ पर हमारा कोई भी ऑप्शन यहाँ पर नहीं ओपन हो रहा है। फर्स्ट वाला कैसे ना कैसे ओपन हो गया, लेकिन सेकंड वाला ऑप्शन हमने सेलेक्ट किया तो यहाँ पर अभी हमारा कोई भी ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। तो दोस्तों जैसे ये वेबसाइट अच्छे तरीके से वर्क करने लगा, यहाँ पर फिर से मैं अलग से वीडियो प्रोवाइड करूँगा। तो दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर आप refund online कर सकते हैं। हालांकि ये अभी वेबसाइट उतना अच्छा से वर्क नहीं कर रहा है। अगर आपके पास लैपटॉप कंप्यूटर होता है तो उसमें आपका वर्क कर सकता है, लेकिन अभी फ़िलहाल ये नया लिंक ऐड किया गया है जिसके वजह से यहाँ पर अभी ये लिंक काम नहीं कर रहा है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो काफ़ी पसंद आए। अगर पसंद आए तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों फिर मैं से ही बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।